सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को tradingview पर ड्राइंग कैसे की जाती है, tradingview पे टूल्स कैसे लगाए जाते हैं या फिर इस पे technical analysis कैसे की जाती है, कुल मिला के जितने भी टूल्स एंड ड्राइंग्स हैं, कंप्लीट ट्यूटोरियल tradingview से रिलेटेड होने वाला है। तो इस वीडियो में कंप्लीट बने रहेगा, बिना स्किप किए हुए अगर चीज़ों को समझते हैं, वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो डेफिनेटली आप सभी को tradingview से रिलेटेड सारी क्वेरीज सॉल्व हो जाएंगी। आप सभी के माइंड में अगर कुछ भी चल रहा होगा वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे हम सॉल्व कराने का प्रयास करेंगे। तो ये है tradingview का ट्यूटोरियल। tradingview हालांकि हमने ओपन करके रखा है, यहाँ पे देख सकते हैं tv dot Dhan dot co, मतलब धन का tradingview मैं यूज कर रहा हूँ। यहाँ पे धन का tradingview ओपन है। धन का tradingview ओपन करने के लिए धन के प्लेटफॉर्म पे आना पड़ता है। इसमें आपको डीमैट अकाउंट आपका होना चाहिए, तो डीमैट अकाउंट बिल्कुल फ्री है, चाहे तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वो लिंक पे क्लिक करके आप धन में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लिंक पे क्लिक करके डीमैट अकाउंट अगर आप अपना ओपन कर लेते हैं, फाइनली कुछ स्टेप्स होते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, फिल करनी होती है, then उसके बाद में आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाता है। ठीक है, ओपन हो जाने के बाद ये प्रीमियम tradingview का सब्सक्रिप्शन आपको फ्री मिल जाता है। सबसे बड़ी चीज़ ये होती है, इसलिए मैं हमेशा धन का tradingview यूज कर रहा हूँ और अभी भी देख सकते हैं कि यहाँ पे धन का tradingview पे मैं ट्यूटोरियल भी बना रहा हूँ। वैसे अगर हम tradingview का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो करीब पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये पर एनुअल हमें चार्ज, सब्सक्रिप्शन चार्ज पे करना होता है। लेकिन अगर हम धन में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लिए हैं या फिर करेंगे तो हमें ये trading view, premium trading view बिल्कुल फ्री मिल जाएगा, जहां पे हम तमाम सारे इंडिकेटर्स लगा सकते हैं, मल्टीपल चार्ट्स लगा सकते हैं, यानी कि एक ही स्क्रीन पे तमाम सारे चार्ट, मुझे लेआउट मिल जाता है। यहाँ सेलेक्ट लेआउट पे क्लिक करते हैं तो तमाम सारे चार्ट या आठ चार्ट तक हम यहाँ पे लगा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे दो चार्ट हमने यहाँ पे देखो लगा लिए। अब मुझे जैसे एक तरफ nifty बैंक देखना है, एक तरफ nifty फिफ्टी देखना है, तो इस तरीके से आ, हम यहाँ पे मल्टीपल चार्ट्स लगा लेते हैं। खैर ये तो हो गई धन के tradingview की बात। अब हम बात कर लेते हैं कि tradingview पे धन का tradingview मान के चलो ओपन कर लेते हैं आप, तो ऐसा इंटरफेस आप सभी के सामने आएगा। यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करके जब आप आते हैं तो यहाँ पे आप सभी को कुछ है इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। ठीक है, इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप सभी के जो साइड में यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वॉच लिस्ट का सेक्शन आएगा। ये वाला जो सेक्शन आपको दिख रहा है ये वॉच लिस्ट का सेक्शन है। कर्सर आपको दिख रहा होगा इस साइड में, इस पे आप क्लिक करते हैं वॉच लिस्ट हाइड हो जाती है। फिर से क्लिक करेंगे तो वॉच लिस्ट शो हो जाएगी। वॉच लिस्ट में हम किसी भी इंडेक्स को ऐड करके रख सकते हैं, किसी भी स्टॉक को ऐड करके रख सकते हैं। जो मुझे क्विक यहाँ पे tradingview पे ओपन करना हो वो चीज़ हम यहाँ पे, जैसे मान के चलो एच डी एफ सी मैंने यहाँ पे आ, क्लिक किया, एच डी एफ सी का चार्ट यहाँ पे ओपन हो गया। तो है ना एक अच्छी चीज़। वॉच लिस्ट में जैसे मुझे रिलायंस पे या फिर फिन nifty का चार्ट देखना है, यहाँ पे मैंने फिन nifty ऐड करके रखा हुआ है, फिन nifty पे मैंने क्लिक किया, हमारे सामने फिन nifty का चार्ट ओपन हो गया। तो इस तरह से अगर आप वॉच लिस्ट में और कोई स्टॉक या फिर इंडेक्स ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से प्लस वाला निशान बना हुआ है, प्लस वाले निशान पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम सर्च कर लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे मुझे कोटक महिंद्रा बैंक।
लेना है तो कोटक महिंद्रा बैंक यहाँ पे हमने टाइप किया और आ गया। कोटक महिंद्रा बैंक ऐड करने के लिए यहाँ पे हमने क्लिक किया और कोटक हमारे सामने यहाँ पे हम देखेंगे, अब इसको काट देंगे, यहाँ पे देखेंगे नीचे कोटक ऐड हो गया, कोटक महिंद्रा बैंक। अब कोटक महिंद्रा बैंक हमें देखना है तो हमने यहाँ पे सिर्फ सिंपली कोटक पे क्लिक किया और कोटक महिंद्रा बैंक का चार्ट आ गया। तो इस तरह से ये वॉच लिस्ट हो जाती है। Then उसके बाद में इस साइड में आते हैं, लेफ्ट साइड में, चार्ट के लेफ्ट साइड में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है। देखिए टाइम फ्रेम अगर मुझे चेंज करना होता है तो पाँच मिनट का टाइम फ्रेम फिलहाल लगा हुआ है, तो यहाँ से हम टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। और उसके बाद अगर सिंबल सर्च करना है, यानी कि यहाँ से आप सर्च करके किसी अदर स्टॉक या फिर इंडेक्स को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से सर्च करके कर सकते हैं। ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सबसे ऊपरी साइड में आपको कर्सर दिख रहा होगा सबसे लेफ्ट साइड में इधर कॉर्नर में ये वाला कर्सर दिख रहा होगा, कर्सर का ऑप्शन। ये हमारे सामने कर्सर्स आते हैं। देखिए कर्सर चार प्रकार से आपको tradingview पे दिखाई देंगे। एक तो क्रॉस कर्सर, दूसरा डॉट कर्सर, तीसरा एरो कर्सर, पांचवा इरेजर टूल आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल के तौर पे क्रॉस कर्सर यूज कर रहे हैं। क्रॉस कर्सर मीन्स हमारे सामने देख सकते हो कि एकदम जहाँ जहाँ ये कर्सर का पॉइंट जाता है क्रॉस बन जाता है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हम डॉट कर्सर सेलेक्ट करते हैं तो डॉट कर्सर देखो अब यहाँ पे डॉट बनेगा, ठीक है। हमारे सामने डॉट दिख रहा होगा स्क्रीन पे, देखो डॉट दिख रहा होगा, ठीक है। उसी प्रकार से एरो सेलेक्ट करेंगे तो एरो दिखेगा। तो हम ज़्यादातर हम क्रॉस कर्सर का यूज करते हैं तो क्रॉस कर्सर, ठीक है। अब उदाहरण के तौर पे मान के चलो चार्ट पे मुझे ट्रेंड लाइन लगानी है, ट्रेंड लाइन लगानी है, मान के चलो कोटक बैंक का ये चार्ट है और ट्रेंड इसका डाउन चल रहा है, मुझे ट्रेंड लाइन ड्रा करनी है। तो ट्रेंड लाइन के लिए नीचे हम देखेंगे इस साइड में अगर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इतनी सारी ऑप्शंस आ जाएंगे। ये ट्रेंड लाइन है, ये एरो लाइन है, ये रेज है, इंफॉर्मेशन लाइन इसे बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन है, हॉरिजॉन्टल रेज है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं ट्रेंड लाइन ड्रा करता हूँ तो ट्रेंड लाइन यहाँ से हमें प्लॉट करना है इस वाले हाई से, फिर इस वाले हाई को हम यहाँ पे इस तरह से ट्रेंड लाइन एग्जाम्पल के तौर पे हमने ड्रा कर लिया, ठीक है, इस तरह से। तो अब हमने देखा यहाँ पे देखिए एक यहाँ से इस ट्रेंड लाइन का रिजेक्शन लिया नीचे, then उसके बाद में जैसे ही ट्रेंड लाइन को टच किया उसके बाद में फिर से नीचे आया और फिर से ऊपर ट्रेंड लाइन टच किया, फिर से नीचे आया, थोड़ा ट्रेंड लाइन के पास आने के बाद फिर से नीचे आया। अब यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हो गई, ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हो गई, लेकिन हम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल सपोर्ट देखते हैं, यानी कि ऊपर और रेजिस्टेंस या सपोर्ट है या नहीं, तो इसके लिए हम हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा कर लेंगे कि जब वो ब्रेक करेगा तो हम एंट्री करेंगे उदाहरण के तौर पे। तो यहीं पे हमें मिल जाएगी हॉरिजॉन्टल लाइन। ये देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन दो प्रकार की है, ये जिसमें बीच वाला पॉइंट बना है तो ये पूरे चार्ट पे ड्रा हो जाती है, और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन अल्टर जे से, इसका शॉर्टकट अल्टर जे है, और ऊपर वाली हॉरिजॉन्टल लाइन जो पूरे चार्ट पे ड्रा होती है उसका अल्टर प्लस एच है, ठीक है।
तो कंप्यूटर में अगर आप देख रहे हैं तो अल्टर प्लस एच से भी ड्रॉ कर सकते हैं, अदरवाइज हॉरिजॉन्टल लाइन ये मान के चलो हम लगाना चाहते हैं, ये मैंने सेलेक्ट किया और हम देख रहे हैं कि अगर ये वाला पॉइंट ऊपर की साइड में ब्रेकआउट देगी तो हम कॉल साइड में या फिर बाइंग करेंगे। तो हमने ये एक ट्रेंड लाइन लगा दी। इस प्रकार से मुझे ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस मिल गया। अब कंफर्मेशन के लिए जैसे इसको ब्रेक करेगा तो हम टारगेट डिसाइड करेंगे, टारगेट हम ऊपर का रेजिस्टेंस लेंगे। तो रेजिस्टेंस मान के चलो हमें ये मिल रहा है 1879 का, तो हम 1879 के टारगेट ले, लेने के लिए हम यहाँ से एंट्री करेंगे। स्टॉप लॉस मान के चलो हमें इस कैंडल के नीचे लगाना है, तो हम ये भी कर सकते हैं कि एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर ड्रा कर दें। तो ये एक चीज़ हो गई, ठीक है। दूसरी चीज़ Long Position Short Position, ये भी हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। फिलहाल मैंने बताया ना कि वीडियो को कंप्लीट देखिए बिना स्किप किए हुए। तो ये तमाम सारी चीज़ें होता है। नीचे अगर हम देखें, देखिए ये हो गई पैरेलल चैनल, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया, शायद आप सभी को पता होगा। पैरेलल चैनल का मतलब होता है कि जैसे एक ट्रेंड लाइन नीचे से चल रही है इस तरह से, और उसके बाद यहाँ पे अब ये चैनल बेस में ऊपर जाएगी फिर नीचे आएगी, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ये ये स्ट्रेटजी होती है। इस पर भी वीडियो लाऊंगा डिटेल में, सारी चीज़ें आप सभी को बताऊंगा। और उसके नीचे जस्ट इस एक ये हो गया, फिर ये हो गया, फिर इसके नीचे हम देखते हैं तो हम यहाँ पे हमें fib retracement, trend based fib extension, pitchfork वगैरह तमाम सारे यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे फिब रिट्रेसमेंट मुझे लगाना है कि ऊपर से नीचे कितना रिट्रेसमेंट कर सकती है, तो यहाँ से हम देखिए, यहाँ से हमने लगाया और इस वाले लो को, इस वाले लो को लगाया तो हमने देखा कि ज़ीरो पॉइंट फाइव यानी फिफ्टी परसेंट के आसपास से रिजेक्शन लेके फिर से नीचे की तरफ आई है। तो कोटक महिंद्रा बैंक का ये जो प्राइस है नीचे की तरफ आया है, ठीक है। और ऊपर से अगर नीचे हम ट्रेंड लाइन लगाना चाहें कि अभी कितना रिट्रेस कर सकती है, ऊपर जाएगी भी नहीं जाएगी, तो हमें ऊपर से ये ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ हम इस प्रकार से ये वाला हाई सेलेक्ट करते हैं और ये लेते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे थोड़ा सा 38% का लेवल देखिए, स्ट्रेटजी इसकी अलग होती है, जो फिब रिट्रेसमेंट जानते हैं वो चीज़ समझ पाएंगे, अदरवाइज फिब रिट्रेसमेंट की भी वीडियो मैंने बना बना के रखी हुई है, वो भी देख सकते हैं। तो 38% के आसपास में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ये रेजिस्टेंस ले रहा है। एक बार यहाँ पे लिया और नीचे गई और दूसरी बार यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है। तो 38% में ऐसे ऐसे घूम सकती है, फिर नीचे आती तो इस लो को ब्रेक करेगी तो नीचे भी जाएगी, अदरवाइज 38% को ब्रेक करता है तो ऊपर के ऐसे सपोर्ट 61% और 8 7 8 6% इस प्रकार से आपको देखने को मिलेंगी ये चीज़ें, ठीक है। तो सारी ड्राइंग हम यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं, नीचे मुझे डिलीट वाला ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। रिमूव ड्राइंग्स, इस तरह से मुझे रिमूव इंडिकेटर्स, जो इंडिकेटर्स लगाते हैं वो यहाँ पे हमें रिमूव करने के लिए ऑप्शंस आ जाते हैं। अच्छा, हम नीचे चलते हैं। नीचे ये चीज़ हमने देख ली, ब्रश, ब्रश टूल जो हमने अभी सेलेक्ट किया था, ब्रश टूल सेलेक्ट करके हम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ मार्क कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। यहाँ से हमने डिलीट कर दिया और उसके ब्रश टूल के नीचे ये हाईलाइटर हो जाता है, हाईलाइटर से हम कोई कोई चीज़ हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। इसका यूज़ तो मैक्सिमम लोग, सर्किल मुझे ड्रा करना है, सर्किल सेलेक्ट करके ड्रा कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो इस प्रकार से तमाम सारे और नीचे टूल्स, एलिप्स टूल्स वगैरह मिल जाएंगे, पाथ वगैरह सेलेक्ट करना है वो मिल जाएंगे आप सभी को, ट्रायंगल भी यहाँ पे मिल जाता है। जो इंपॉर्टेंट टूल हैं जैसे टेक्स्ट मुझे यहाँ पे लिखना है तो टेक्स्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा नीचे लेफ्ट साइड में, ठीक है। पैटर्न्स तमाम प्रकार के यहाँ पे, जैसे X A B C D pattern या साइफर पैटर्न या A B C D pattern मुझे ड्रा करना है, तो इन चीज़ों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। जानकारी के लिए आपको कहीं जाना नहीं है, सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को। डिटेल में एक एक चीज़ों की डिटेल में आने वाली सीरीज़ में हम वीडियो लाने वाले हैं। ये समझ लो कि बेसिक आप सभी को tradingview का चार्ट कैसे ड्रा करते हैं ये चीज़ हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। अब ये चीज़ देखिए, सब इसके नीचे लेफ्ट साइड में मुझे Long Position, Short Position. अब मैंने अभी क्या बताया, हमने कहा कि यहाँ पे हमने ट्रेंड, एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे हमने ट्रेंड लाइन ली, ये मैंने ऐसे लगाई। अब ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुई, अब ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुई, अब मुझे ऊपर रेजिस्टेंस पे ट्रेड कर रही है, इस रेजिस्टेंस पे मुझे लगता है कि इसके ऊपर जाएगी तो मुझे एंट्री करनी है, तो इसके ऊपर एंट्री करनी है तो हम यहाँ से बाइंग करेंगे ना, तो बाइंग करने के लिए ये देखिए Long Position और सेलिंग करने के लिए Short Position, ठीक है। तो हम Long Position यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे हमने क्लिक किया, अब ये देखिए यहाँ पे चीज़ों को समझ लीजिएगा। ये हम मान के चलो इस कैंडल के नीचे हम स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस का हो जाएगा और इसके ऊपर इसको हम थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं। इसके सेटिंग के लिए ये कुछ इस तरह से हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल तो इसको हम ऊपर की तरफ खिसका सकते हैं इस प्रकार से, ये देखिए डार्क हो गया। यहाँ से इसकी सेटिंग आती है, सेटिंग ये कलर्स आप स्टॉप लॉस ये नीचे की साइड में होता है, ये ऊपर टारगेट होता है, ये ग्रीन ग्रीन जो है ये टारगेट होता है और ये जो रेड रेड है इस ये स्टॉप लॉस होता है, ठीक है। तो अब हम मानते हैं कि ऊपर मुझे ये टारगेट मिलने वाला है, ठीक है, तो हम यहाँ तक का टारगेट ले लेंगे और ये स्टॉप लॉस। जैसे कि बहुत सारे लोग हैं रुक नहीं पाते हैं, टिक नहीं पाते कि मुझे क्या स्टॉप लॉस क्या लेना होगा। अब अगर इसके ऊपर एंट्री होती है, ठीक है, इसके ऊपर कोई एंट्री होती है, हम यहाँ से बाइंग कर लेते हैं, ठीक है। आ, मैं ब्रश टूल लेके आप सभी को थोड़ा सा हम समझाना चाहते हैं। यहाँ ये हमारा एंट्री पॉइंट होता है और इस साइड में नीचे मेरा स्टॉप लॉस होता है और ये हमारा टारगेट होता है। अब हम अगर बाइंग यहाँ पे कर लिए तो हम वेट करते रहेंगे, या तो मार्केट इस लेवल के मेरे स्टॉप लॉस के नीचे आए, स्टॉप लॉस हिट करे तो हम निकलेंगे, या तो हम पूरा का पूरा टारगेट अचीव करेंगे यहाँ तक। ये होता है जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारा स्टॉप लॉस लग जाता है और हम टारगेट नहीं ले पाते हैं। लॉन्ग Long Position और Short Position पे मैं डिटेल में वीडियो भी लाने वाला हूँ, तो इसको भी आप सभी नेक्स्ट वीडियो देख पाएंगे इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे वो ये काम कर सकते हैं कि ये Long Position का टूल लगा के, उदाहरण के तौर पे ये Long Position का टूल लगा के जितना टारगेट ले, लेना चाहें उतने टारगेट के आसपास बैठ सकते हैं। स्टॉप लॉस आता है तो स्टॉप लॉस निकाल सकते हैं।
ऐसे मान के चलो ये स्टॉक गिरने वाला है, अब मुझे शॉर्ट करना है यानी सेल करना है, तो वही Short Position लगा देंगे यहाँ पे। तो Short Position किसके नीचे करना है, इसी पे करना है, तो हम यहीं पे क्लिक करेंगे। देखिए एंट्री हमारी यही हो गई। स्टॉप लॉस हम कितना मानते हैं, स्टॉप लॉस ये मानते हैं सात सौ अठारह, सात सौ मतलब अठारह हज़ार तिहत्तर। टारगेट मुझे ये लेना है, तो टारगेट ये लेना है तो हम टारगेट पे यहाँ पे आ जाएंगे। टार, तो ये सेल हो गया। ये हमारा स्टॉप लॉस होता है, मैं फिर से बता दूं, ये हमारा एंट्री पॉइंट होता है ये वाला, ये स्टॉप लॉस होता है और ये टारगेट होता है। ग्रीन साइड, अब देखिए यहाँ पे मैंने Short Position लगाया है ना, Short Position, तो Short Position ग्रीन वाला ये टारगेट होगा, रेड वाला स्टॉप लॉस होगा, चाहे ये ऊपर की तरफ हो या फिर नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये सारी की सारी, सारी ड्राइंग हम यहाँ से रिमूव करते हैं, खैर। और then इसके बाद में और भी forecast, date range, price range, ऐसे ऑप्शंस आएंगे धीरे धीरे। जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा। देखिए आपका अगर टारगेट हो गया, इमोजी अगर ड्रॉप करना चाहते हैं तो इमोजी ड्रॉप कर सकते हैं, को किसी भी प्रकार की, कितना अच्छा लगता है। ये मेजरिंग टूल हो जाएगा, यहाँ पे प्लस माइनस के टूल आ जाएंगे। जैसे ये देखिए, अगर मुझे इतना ही देखना है तो मैंने ये कर दिया। एग्जाम्पल के तौर पे हम इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं। देखो चार्ट अगर मान के चलो आपका छोटा है, अब आपको ये एरिया देखना है। देखिए अब आपको देखना क्या है, रेक्टेंगल टूल की मदद से हम यहाँ पे ये एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं। मान के चलो बॉक्स स्ट्रेटजी जो मैंने आप सभी को बताई थी या फिर नहीं देखे हैं देख सकते हैं, प्लेलिस्ट मिल जाएगी ऑप्शन ट्रेडिंग की। तो बॉक्स बनाना चाहते हैं या रेक्टेंगल कोई एरिया मार्क करना चाहते हैं तो इससे मार्क कर सकते हैं। तो मैं आप सभी को सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको सिर्फ इतना ही देखना है, इतना एरिया देखना है और चार्ट बहुत छोटा है, तो ये यहाँ पे प्लस वाला निशान आपको मिलेगा। प्लस वाले निशान पे क्लिक करके जितना एरिया आपको देखना है उतना क्लिक करोगे, उतने का चार्ट यहाँ पे आपके सामने जूम होके खुल जाएगा। उसी प्रकार से माइनस करोगे माइनस हो जाएगा। तो इस तरह से वीक मैग्नेट वगैरह, स्टॉक मैग्नेट, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो थी वो मैंने आप सभी को समझा दी हैं। बाकी धीरे धीरे जैसे जैसे आप लॉक Drawing Tool, जैसे कोई ड्राइंग हमने मान के चलो यहाँ पे की है तो उसे अगर लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम लॉक कर सकते हैं, ठीक है। अब ये सेफ हो जाएगा, ठीक है। आ, उसके बाद यहाँ पे हाइड ड्राइंग, हाइड इंडिकेटर्स, ये सारे आप जैसे एग्जांपल के तौर पे मैंने यहाँ पे कोई ड्राइंग करी हुई है, ठीक है। अब मैं इसे छुपाना चाहता हूँ, इसे हाइड करना चाहता हूँ, तो यहाँ से हाइड ड्राइंग पे क्लिक करेंगे, ये हाइड हो गया। यहाँ पे देखिए, इस यहाँ पे करेंगे फिर से आ गया। अगर इन सारी चीज़ों को हम डिलीट करना चाहते हैं, यहाँ पे डिलीट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं। तो इस प्रकार से तमाम सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। tradingview का जो बेसिक चीज़ें थी वो सारी मैंने क्लियर कर दी हैं। आपको ये tradingview अगर ये सारे फंक्शंस नहीं दिख रहे हैं तो मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि धन में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। बहुत ही आसान तरीके से आपको प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा, ठीक है, बिल्कुल फ्री में। कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye all of you.